विभिन्न प्रकार के डायोडों के बाद अब हम तीन सिरे वाले अर्धचालक युक्ति के बारे में जानेंगे। इस तीन सिरे वाले अर्धचालक युक्ति को हम ट्रांजिस्टर के नाम से जानते हैं। इस ट्रांजिस्टर की जो वर्किंग है वो निर्वात ट्रायोड की जैसे ही होती है, इसलिए कभी-कभी हम इसको अर्धचालक ट्रायोड के नाम से भी पुकार लेते हैं। जो ट्रांजिस्टर है उसके आविष्कार के बाद इलेक्ट्रॉनिकी में बहुत अधिक गति आई। सबसे पहले पॉइंट कॉन्टैक्ट ट्रांजिस्टर का आविष्कार हुआ। पॉइंट कॉन्टैक्ट ट्रांजिस्टर का आविष्कार बेल टेलीफोन लेबोरेटरी के जे बार्डिन और डब्ल्यू एच ब्रिटेन ने 1947 में किया। और संधि ट्रांजिस्टर, इसका आविष्कार डब्ल्यू शॉकले ने 1951 में किया। और इन तीनों ही साइंटिस्ट को संयुक्त रूप से नोबेल पुरस्कार भी प्राप्त हुआ। ट्रांजिस्टर तीन खंडों वाले एक अर्धचालक युक्ति है। इसमें तीन खंड होते हैं जिसमें कि P और N अर्धचालक का उपयोग किया जाता है। अब अर्धचालक तो दो प्रकार के होते हैं और इसमें होते हैं तीन खंड। तो इन दो प्रकार के अर्धचालक को इन तीन खंडों में किस प्रकार रखा जाता है? आपने कभी ब्रेड को चीज स्लाइस के साथ सैंडविच बनाकर खाया है? ये सैंडविच कैसे बनेगा? हम दो ब्रेड की स्लाइस लेंगे और उसके बीच में इस प्रकार चीज़ की एक स्लाइस डाल देंगे। या फिर चीज़ बहुत ज़्यादा पसंद है हमें तो हम क्या कर सकते हैं, दो चीज़ की स्लाइस लेंगे और उसमें एक ब्रेड की स्लाइस डाल देंगे। तो इस प्रकार हम यदि सैंडविच में देखें तो जो बाहर के स्लाइस होते हैं वो एक प्रकार के होते हैं और अंदर का दूसरे प्रकार का, चाहे वो दो ब्रेड के बीच में एक चीज़ हो, चाहे दो चीज़ स्लाइस के बीच में एक ब्रेड हो। दो प्रकार के ट्रांजिस्टर का भी निर्माण करते हैं। इसमें दो सेम प्रकार के अर्धचालक बाहर होते हैं और उनके बीच में विपरीत प्रकार के अर्धचालक को रखा जाता है। तो इस प्रकार ट्रांजिस्टर कितने प्रकार का हो गया? दो प्रकार का, जिसमें कि दो एन अर्धचालकों के बीच में पी अर्धचालक डाल सकते हैं तो वो बन जाता है एन पी एन ट्रांजिस्टर। या फिर दो पी प्रकार के अर्धचालकों के बीच में एक एन प्रकार का अर्धचालक डालेंगे तो वो बन जाता है पी एन पी ट्रांजिस्टर।
तो इस प्रकार पीएनपी और एनपीएन दो ट्रांजिस्टर हमारे पास मौजूद होते हैं। वास्तव में अगर हम पीएनपी या एनपीएन ट्रांजिस्टर को देखें तो ये तीन खंड वाला है, मतलब ये इस प्रकार के इसमें तीन खंड होंगे। ये खंड सभी बराबर नहीं होते हैं, ये खंड अलग-अलग होते हैं। ये सर्किट है जो हमने सर्किट में चिन्ह बनाया है ट्रांजिस्टर का, इसमें एक हिस्सा इसको हम कहते हैं, यानी कि एक खंड को हम कहते हैं उत्सर्जक यानी कि एमिटर, दूसरे हिस्से को हम कहते हैं आधार और तीसरे हिस्से कहते हैं संग्राहक। एमिटर यानी कि उत्सर्जक ये पहला खंड होता है और दूसरा खंड ये बीच वाला खंड ये कहलाता है आधार यानी कि बेस, और जो तीसरा वाला खंड होता है ये कहलाता है संग्राहक यानी कि कलेक्टर। अब इन तीनों खंडों की मोटाई भी अलग-अलग होती है और इनमें डोपिंग की सांद्रता भी अलग-अलग होती है। डोपिंग मतलब अशुद्धि मिलाने की प्रक्रिया, और इसमें इसके आधार पर आवेश वाहकों की संख्या भी यानी कि सांद्रता भी अलग-अलग होती है। जब हम पीएनपी ट्रांजिस्टर और एनपीएन ट्रांजिस्टर को किसी परिपथ में चिन्हित करते हैं तो यहाँ पर एक तीर का निशान लगाते हैं एमीटर और बेस वाली लाइन पे। जब ये पीएनपी ट्रांजिस्टर होगा तो इसमें एमीटर और बेस वाली लकीर में ये तीर का निशान अंदर की तरफ होगा। तीर का निशान अंदर की तरफ है मतलब वो पीएनपी ट्रांजिस्टर है, और यदि इसी में तीर का निशान बाहर की तरफ है मतलब वो एनपीएन ट्रांजिस्टर है। ये पीएनपी और ये एनपीएन ट्रांजिस्टर। इसमें जो, अ, एमीटर हिस्सा होता है वो मध्यम मोटाई का होता है, चाहे वो पीएनपी ले चाहे एनपीएन ले। अभी हम कॉमन बात कर रहे हैं ट्रांजिस्टर में विभिन्न खंडों के गुणों की। जो पहला खंड है अमीटर यानी कि उत्सर्जक, ये मध्यम मोटाई का होता है, लेकिन इसमें डोपिंग की मात्रा बहुत अधिक होती है क्योंकि ये हिस्सा उत्सर्जक हिस्सा बहुसंख्यक आवेश वाहकों की पूर्ति करता है। यही बहुसंख्यक आवेश वाहक देता है जिसके कारण धारा आगे की ओर बढ़ती है। अब आधार, आधार हिस्सा बहुत ही पतला होता है, मतलब इसका स्ट्रक्चर हम देखें तो ये बहुत ही पतला होता है। साथ में इसके डोपिंग भी बहुत हल्की होती है, मतलब इसमें बहुत कम ही आवेश वाहक होते हैं। और जो कलेक्टर यानी कि संग्राहक हिस्सा है वो काफ़ी बड़ा होता है उत्सर्जक की तुलना में, लेकिन इसमें जो डोपिंग है वो मॉडरेट होती है, मध्यम होती है।
जब जब संग्राहक बहुसंख्यक आवेश वाहकों की आपूर्ति करता है तो बेस उन आवेश वाहकों को नियंत्रित करते हुए संग्राहक तक पहुंचाता है और ये संग्राहक उत्सर्जक से आने वाले बहुसंख्यक आवेश वाहक को संग्रहित करते हैं, कलेक्ट करते हैं और इस प्रकार ट्रांजिस्टर में धारा प्रवाहित होती है। ट्रांजिस्टर में धारा दोनों आवेश वाहकों के कारण होती है। यहाँ पर होल्स भी होते हैं और यहाँ पे इलेक्ट्रॉन भी होते हैं। होल्स और इलेक्ट्रॉन दोनों मिलकर यहाँ पर धारा का प्रवाह करते हैं। पी में होल धारा का प्रवाह करेंगे और एन प्रकार वाले में इलेक्ट्रॉन्स धारा का प्रवाह करेंगे। इसीलिए हम ट्रांजिस्टर को बीजेटी यानी कि बाइपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर के नाम से भी जानते हैं। यदि हम एनपीएन ट्रांजिस्टर को देखें तो यहाँ पर अमीटर में इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो गोले में दर्शाए यहाँ पर भरे हुए गोले, वो बहुसंख्यक आवेश वाहक इलेक्ट्रॉन को दर्शा रहे हैं। तो यहाँ बहुसंख्यक आवेश वाहक इलेक्ट्रॉनों की संख्या बहुत अधिक है क्योंकि यहाँ पर डोपिंग की मात्रा अधिक है। और वैसे ही पी हिस्से में, आधार हिस्से में डोपिंग कम होता है, इसलिए यहाँ पर होल दर्शाए गए हैं, जो खाली खोखले गोले हैं ये होल को प्रदर्शित कर रहे हैं और इनकी सांद्रता कम है। और यदि संग्राहक को देखें, भले ये रीजन बड़ा है लेकिन यहाँ पर इलेक्ट्रॉन यानी बहुसंख्यक आवेशों की जो सांद्रता है वो उत्सर्जक की तुलना में कम है। वैसे ही अगर हम पीएनपी को देखें तो पीएनपी ट्रांजिस्टर में भी पी हिस्से में बहुसंख्यक आवेशवाहक होल की सांद्रता अधिक है, एन वाले रीजन में इलेक्ट्रॉन की सांद्रता बहुत ही कम है और उत्सर्जक वाले हिस्से में होल की सांद्रता उत्सर्जक की तुलना में कम होती है। अब जब ट्रांजिस्टर को किसी भी परिपथ में जोड़ा जाता है तो सामान्यतः इसमें दो संधि है, एक उत्सर्जक और आधार के बीच में और एक आधार और संग्राहक के बीच में। तो जो उत्सर्जक और आधार वाली संधि होती है वो हमेशा अग्र अभिनति यानी कि फॉरवर्ड बायस में रखा जाता है और जो आधार और संग्राहक वाली संधि है उसको रिवर्स बायस यानी कि पश्च अभिनति में रखा जाता है, तभी ये ट्रांजिस्टर काम करता है। अब ये किस तरह से काम करता है इसकी कार्यविधि को हम एक एक करके देखते हैं। ट्रांजिस्टर को किसी भी सर्किट में जोड़ने के लिए तीन अलग-अलग विधाएं होती हैं जिनको हम मोड्स ऑफ वर्किंग कहते हैं। ये विधाएं हैं कॉमन बेस यानी कि उभयनिष्ठ आधार विधा, कॉमन एमीटर यानी कि उभयनिष्ठ उत्सर्जक विधा और कॉमन कलेक्टर यानी कि उभयनिष्ठ संग्राहक विधा। एक्चुअली ट्रांजिस्टर के तीन छोर होते हैं, लेकिन जब इसको किसी सर्किट में जोड़ा जाएगा तो हमको चार टर्मिनल की आवश्यकता होगी। दो टर्मिनल जिससे कि इनपुट दिया जाए और दो टर्मिनल जिससे कि आउटपुट लिया जाए। इसीलिए हम एक टर्मिनल को कॉमन कर देते हैं। कभी उसमें संग्राहक कॉमन हो जाता है, कभी उत्सर्जक कॉमन हो जाता है और इसी प्रकार कभी आधार कॉमन हो जाता है। और इसीलिए वर्किंग मोड्स तीन टाइप के हो जाते हैं। पहले हम कॉमन बेस मोड में यानी कि उभयनिष्ठ आधार विधा में किस प्रकार ट्रांजिस्टर काम करते हैं ये देखते हैं। हमारे पास दो टाइप के ट्रांजिस्टर हैं, एक पीएनपी और दूसरा एनपीएन। तो सबसे पहले हम पीएनपी ट्रांजिस्टर को उभयनिष्ठ आधार विधा में जोड़कर देखते हैं। जब इसका सर्किट हम जोड़ते हैं तो याद रखना है हमें जो एमिटर और बेस वाली जंक्शन है वो हमेशा फॉरवर्ड बायस में हो यानी कि अग्र अभिनति में, और जो संग्राहक यानी कि कलेक्टर और आधार वाली जो जंक्शन है वो पश्च अभिनति में हो। तो हम यहाँ पर पीएनपी ट्रांजिस्टर को सर्किट में जोड़ने की कोशिश करते हैं। ये पीएनपी ट्रांजिस्टर का सर्किट सिंबल है जिसमें एक एमीटर है, एक बेस है और कलेक्टर है। एमीटर से बेस की तरफ जो एरो का निशान है वो अंदर की तरफ है, मतलब ये पीएनपी ट्रांजिस्टर है। अब इस पीएनपी ट्रांजिस्टर में इस बेस को हमको कॉमन करना है क्योंकि ये उभयनिष्ठ आधार विधा है। तो हम इस बेस को सबसे पहले पृथ्वीकृत कर देते हैं यानी कि इसको अर्थिंग दे देते हैं। ये दोनों के लिए कॉमन हो जाएगा। अब यहाँ पर आधार कॉमन हो चुका है। अब एमीटर और बेस को हमें फॉरवर्ड बायस में रखना है। एमीटर यहाँ पर P है, मतलब P प्रकार का चालक है, और जो बेस है वो N प्रकार का चालक है। जब फॉरवर्ड बायस में जोड़ेंगे तो P को बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ना है और N को बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से जोड़ना है। तो यहाँ पर हम एक बैटरी लगाते हैं जिसमें P plus terminal E से जुड़ा है और माइनस टर्मिनल बेस से जुड़ा हुआ है। इस प्रकार इनपुट सिग्नल वाला सर्किट कंप्लीट हुआ। अब आउटपुट वाला जोड़ के देखते हैं। संग्राहक और आधार को हमें पश्च अभिनति में रखना है। ये जंक्शन पश्च अभिनति में कब होगा? जब P वाला हिस्सा बैटरी के N terminal से और N वाला हिस्सा बैटरी के प्लस टर्मिनल से जोड़ा जाएगा। यहाँ पर ये बैटरी हमने जोड़ दिया, इस P को बैटरी के माइनस से और N को बैटरी के प्लस से।
यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंस है इन दोनों बैटरी में। यहाँ पर मैंने बैटरी में आ, सिर्फ एक प्लस और एक माइनस, मतलब एक ही आ, बैटरी का चिन्ह बनाया, और यहाँ पर बैटरी में हमने चार लाइन खींचे हैं। इसका मतलब जो यहाँ बैटरी लगाई गई है उसकी वोल्टता कम है और यहाँ जो बैटरी लगाई गई है उसकी वोल्टता अधिक है। वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर जो एमीटर और बेस में के बीच में अगर हम देखें तो यहाँ पर बहुसंख्यक आवेश वाहक है, यहाँ पर डोपिंग की मात्रा अधिक है, तो यहाँ पर हमको कम वोल्टता की बैटरी लगाने की आवश्यकता है। लेकिन संग्राहक में डोपिंग की मात्रा बहुत ही आ, कम होती है, मतलब उत्सर्जक की तुलना में कम होती है। करंट की मात्रा को नियंत्रित करने के लिए जो संग्राहक और आधार के बीच में वोल्टता लगाई गई है उसकी मात्रा उत्सर्जक और आधार के बीच में लगाई गई बैटरी की वोल्टता से अधिक होनी चाहिए। अब इस कंडीशन में ये ट्रांजिस्टर वर्किंग मोड में आ जाता है। पर ये काम कैसे करता है? इस ट्रांजिस्टर में हम देखें तो P में आवेश वाहक होल हैं, यहाँ पे ढेर सारे होल मौजूद हैं और आधार जो है वो बहुत ही पतला है और वहाँ पे क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन होंगे। जैसे ही इसको बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ा जाता है तो जो पॉजिटिव टर्मिनल है उससे उत्सर्जक के होल्स प्रतिकर्षित होंगे और ये प्रतिकर्षित होके किसकी तरफ चलेंगे, आधार की तरफ चलेंगे। तो ये जितने होल्स हैं वो चलते हुए आधार की तरफ जाएंगे। आधार को क्यों पतला रखा जाता है? अगर आधार काफी मोटा होगा जिसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या यानी होल के विपरीत आवेश वाहक अगर ज़्यादा मात्रा में मौजूद होंगे तो यहाँ पे होल्स और इलेक्ट्रॉन का रिकॉम्बिनेशन हो जाएगा और सारे होल्स जब इलेक्ट्रॉन से रिकम्बाइन हो जाएंगे तो धारा आगे की ओर प्रवाहित ही नहीं होगी। इसलिए यहाँ पर जो बेस है उसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या यानी कि डोपिंग की मात्रा कम होगी। अब यहाँ पर इस आधार में, इस संधि में जो उत्सर्जक और आधार के बीच में है वहाँ पर रिकॉम्बिनेशन की प्रक्रिया होती है और इसमें दो से पाँच परसेंट इलेक्ट्रॉन होल आपस में रिकम्बाइन हो जाते हैं और बाकी होल्स यानी कि जो बहुसंख्यक आवेश वाहक है वो किसकी तरफ बढ़ते हैं, वो संग्राहक की तरफ बढ़ते हैं। जब इस आधार में दो से पाँच परसेंट इलेक्ट्रॉन्स और होल्स रिकम्बाइन होते हैं उस समय इस आधार में धारा प्रवाहित होती है जिसको हम आईबी से दर्शाते हैं। करंट का सिंबल तो आई है और यहाँ पे नीचे हम छोटा सा बी लिखते हैं। बी क्यों? क्योंकि आधार को हम बेस बोलते हैं, इसलिए यहाँ पर इसको दर्शाते हैं तो आईबी।
और इसकी दिशा अगर हम सर्किट में दर्शाएं तो नीचे की तरफ होगी। यहाँ पे जो दो बैटरी हमने लगाई है, तो जो पहली बैटरी जो उत्सर्जक और बेस के बीच में लगी है, इसका नाम हम रखते हैं वी ई बी, क्योंकि ये उत्सर्जक, एमीटर और बेस आधार के बीच में जुड़ी हुई है, इसलिए इसका नाम रख दिया वी ई बी। और जो बैटरी संग्राहक और बेस के बीच में लगी है उसका नाम रखते हैं वी सी बी। यहाँ पे बी हमने बाद में लिखा है, ई और सी पहले लिखा है, वो इसलिए क्योंकि बेस यहाँ पर कॉमन है, तो देखकर भी हमको समझ में आ जाता है कि हम कौन सी विधा में काम कर रहे हैं। यहाँ पर ये कॉमन बेस मोड में हम काम कर रहे हैं। तो ये जो धारा प्रवाहित होगी आई बी, ये नीचे की ओर है। अब जो होल्स बचे, अब ये होल्स इस वी सी बी बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल की ओर आकर्षित होंगे, क्योंकि वी सी बी का जो नेगेटिव टर्मिनल है ये, आ, संग्राहक के कलेक्टर से जुड़ा हुआ है, पी प्रकार के कलेक्टर से जुड़ा हुआ है, इसलिए ये होल्स को अपनी ओर आकर्षित करेगा और सारे होल्स अब संग्राहक की तरफ आगे बढ़ेंगे। और इस प्रकार यहाँ पर देखें हम तो बेस और आधार के बीच में आवेशों का प्रवाह होगा। अब धारा कैसे बहती है? अगर हम बाह्य परिपथ में देखें तो बाह्य परिपथ में मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं, क्योंकि ये तो चालक तार से बने होते हैं। सिर्फ अर्धचालक के अंदर ही दो प्रकार के आवेश वाहक होते हैं, एक होल होता है और इलेक्ट्रॉन। लेकिन जब हम चालक की बात करें तो वहां पर तो सिर्फ मुक्त इलेक्ट्रॉन ही चालन का काम करते हैं। तो इस सर्किट में जो बैटरी से लेके कलेक्टर तक जुड़ा हुआ है, इसमें क्या प्रवाहित होते हैं? इसमें हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि जो उत्सर्जक से होल्स चलते हुए आ रहे हैं वो संग्राहक से बढ़ते हुए बैटरी तक आ जाते हैं, पर होल्स कभी भी चालक में प्रवाहित नहीं होते, क्योंकि चालक में होल होता ही नहीं है, चालक में मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है कि जो इलेक्ट्रॉन्स इस बैटरी के ऋण सिरे से निकल रहे हैं, ये ऋण सिरे से निकलते हुए इस, अ, संग्राहक के टर्मिनल तक पहुंचते हैं और वहां पर इनको रिकम्बाइन करते हैं। यहाँ पर होल्स और इलेक्ट्रॉनों का रिकॉम्बिनेशन होता है। मतलब इस परिपथ में क्या प्रवाहित होती है, वहां पे इलेक्ट्रॉन ही परि-, प्रवाहित हो रहे हैं। बाह्य परिपथ में इलेक्ट्रॉन्स प्रवाहित हो रहे हैं, जिसको हम आईसी से दर्शाएंगे। और इस आईसी की दिशा क्या होगी? हमेशा धारा की दिशा इलेक्ट्रॉन के प्रवाह की विपरीत दिशा होती है। इलेक्ट्रॉन बैटरी के ऋण टर्मिनल से संग्राहक तक पहुंच रहे हैं, इसलिए धारा की जब दिशा बताएंगे तो हम कैसे बताएंगे? नीचे की ओर, यानी कि संग्राहक से इस बैटरी की ओर बताएंगे।
इसी समय उत्सर्जक के बाएं सिरे में इस पी प्रकार के अर्धचालक में सहसंयोजक बंध टूट जाते हैं और इस सहसंयोजक बंध के टूटने से इलेक्ट्रॉन्स और होल्स निकलते हैं। ये जो इलेक्ट्रॉन सहसंयोजक बंध के टूटने से निकले हैं, ये इलेक्ट्रॉन्स अब प्रवाहित होंगे इस VEB बैटरी की ओर, क्योंकि VEB बैटरी का धन सिरा इस उत्सर्जक से जुड़ा हुआ है। इसका मतलब ये इलेक्ट्रॉन प्रवाहित होते आ रहे हैं। तो यहाँ पर धारा की दिशा एमीटर यानी कि उत्सर्जक में प्रवाहित हो रही है, वो ऊपर की ओर दी जाएगी इस बैटरी के धन टर्मिनल से लेकर उत्सर्जक तक, क्योंकि धारा की दिशा इलेक्ट्रॉन के प्रवाह की विपरीत दिशा होती है। इलेक्ट्रॉन इस उत्सर्जक से इस बैटरी के धन टर्मिनल की ओर आ रहे हैं और धारा की दिशा आई ई ये ऊपर की ओर होगी। आई ई लिखें क्योंकि ये धारा एमीटर की ओर प्रवाहित हो रही है। तो इस प्रकार बाह्य परिपथ में हम देखें तो केवल इलेक्ट्रॉन्स प्रवाहित हो रहे हैं और इस ट्रांजिस्टर के अंदर देखें तो धारा का प्रवाह बहुसंख्यक आवेश वाहक होल के कारण हो रहा है। इसी प्रकार हम कॉमन बेस मोड में एनपीएन ट्रांजिस्टर की भी कार्यविधि को समझते हैं। और इस प्रकार हम यदि किरचॉफ के नियम से देखें तो किरचॉफ के नियम के अनुसार किसी भी संधि में आने वाली धारा का कुल योग संधि से बाहर जाने वाली धारा के कुल योग के बराबर होता है। यहाँ पर अमीटर में धारा अंदर की ओर है और कलेक्टर और बेस में धारा बाहर की ओर है, इसलिए हम लिख सकते हैं आई ई बराबर आई बी प्लस आई सी। यहाँ पर जो बेस में यानी कि आधार में धारा उसका मान बहुत कम होता है क्योंकि उसमें बहुत ही अल्प वाहक जो रहते हैं वो उनके कारण ही धारा प्रवाहित हो रही है, वहाँ पे वाहकों की संख्या कम होती है, इसलिए यहाँ पर आईबी का मान बहुत कम है। तो हम ये कह सकते हैं जो संग्राहक धारा है वो लगभग बराबर होती है उत्सर्जक धारा के, मतलब आई ई बराबर आई सी होती है। अब ऐसे ही हम एनपीएन ट्रांजिस्टर की भी वर्किंग को कॉमन बेस मोड में समझते हैं। इसके लिए हम पहले कॉमन बेस मोड में एनपीएन ट्रांजिस्टर को जोड़ते हैं। जब हम एनपीएन ट्रांजिस्टर को कॉमन बेस मोड में जोड़ेंगे तो सबसे पहले हमने यहाँ पर ले लिया है एनपीएन ट्रांजिस्टर। यहाँ पर जो तीर का निशान है इस एमीटर और बेस वाली लाइन में वो बाहर की तरफ है, इसका मतलब वो एनपीएन ट्रांजिस्टर है। अब यहाँ पर जो उत्सर्जक और आधार है उसकी संधि को कौन से अभिनति में रखा जाता है?
उसकी संधि को रखा जाता है फॉरवर्ड बायस में। फॉरवर्ड बायस में रखा जाएगा, इसका मतलब P को प्लस से जोड़ेंगे और N वाले रीजन को बैटरी के माइनस से जोड़ेंगे। तो यहाँ पर एमीटर N reason वाला है, इसलिए इसको बैटरी के ऋण सिरे से जोड़ेंगे। और वैसे ही यहाँ पर आधार P reason वाला है, इसलिए आधार को हम बैटरी के धन सिरे से जोड़ेंगे। अब यहाँ पर संग्राहक और आधार संधि भी बची है। संग्राहक और आधार संधि को कौन सी अभिनति में रखा जाता है? उसे हम रखते हैं पश्च अभिनति में। तो यहाँ पर इसको पश्च अभिनति में जोड़ने की कोशिश करते हैं। पश्च अभिनति में एन रीजन को बैटरी के धन सिरे से जोड़ेंगे और पी रीजन को बैटरी के ऋण सिरे से जोड़ेंगे। इसमें जोड़ते हैं। यहाँ पर हमने इस संग्राहक यानी कि एन रीजन को बैटरी के धन सिरे से जोड़ दिया और आधार यानी कि पी रीजन को हमने बैटरी के ऋण सिरे से जोड़ा। यहाँ पर दो बैटरियां हैं, दोनों के नाम दे देते हैं। जो बैटरी एमीटर और बेस के बीच में VEB और जो बैटरी कलेक्टर और बेस के बीच में VCB, B last में लिखेंगे क्योंकि वो उभयनिष्ठ है, कॉमन है। यहाँ पर जो VEB है इसकी वोल्टता कम है कंपैरेटिवली VCB के। अब इसका वर्किंग देखते हैं, इसमें किस प्रकार आवेशों का प्रवाह होता है, धारा कैसे बहती है, परिपथ कैसे पूर्ण होता है। यहाँ हम देखें तो जो एन रीजन है वो बैटरी के ऋणात्मक सिरे से जुड़ा है और एन रीजन में एमीटर यानी उत्सर्जक के एन रीजन में बहुसंख्यक आवेश वाहक क्या होंगे? इसमें बहुसंख्यक आवेश वाहक होते हैं इलेक्ट्रॉन। तो अब इसको हम इलेक्ट्रॉन और होल्स की सहायता से समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर हमने देखा कि एन रीजन से इलेक्ट्रॉन क्या होंगे, ये प्रतिकर्षित होंगे और प्रतिकर्षित होकर ये आधार की तरफ गति करेंगे। उत्सर्जक जो कि एन रीजन का है, इसमें बहुसंख्यक आवेश वाहक इलेक्ट्रॉन इस आधार जो पी रीजन का है उसकी तरफ गति करने लगते हैं। क्योंकि ये आधार बहुत ही पतला है इसलिए इसमें जो होल्स होंगे उनकी सांद्रता कम होगी। तो लगभग 2 से 5% इलेक्ट्रॉन और होल्स यहाँ पर रिकम्बाइन हो जाते हैं और जो बाकी शेष इलेक्ट्रॉन बचते हैं जो उत्सर्जक से आधार की तरफ आए, आधे 2 से 5% रिकम्बाइन, रिकम्बाइन हुए और जो थोड़े से जो बाकी इलेक्ट्रॉन्स बचते हैं वो VEB battery के धन सिरे की ओर आकर्षित हो जाते हैं।
और इसीलिए इस परिपथ में धारा प्रवाहित होती है, जिसको हम आधार धारा कहते हैं और इसे हम आई बी से दर्शाते हैं, जिसकी दिशा ऊपर की ओर होगी क्योंकि इलेक्ट्रॉन के प्रवाह की विपरीत दिशा धारा की दिशा। अब जो शेष इलेक्ट्रॉन बचे वो VCB battery के धनात्मक सिरे से आकर्षित होते हुए संग्राहक तक पहुंच जाते हैं और ये संग्राहक के छोर में जब पहुंचते हैं उसके बाद ये बैटरी के धन सिरे से आकर्षित होते हुए ये बाह्य परिपथ में भी चलते हुए बैटरी के धन सिरे में पहुंच जाते हैं। इसलिए यदि हम बाह्य परिपथ में देखें तो इलेक्ट्रॉन के फ्लो की दिशा, जो मुक्त इलेक्ट्रॉन यहाँ पर फ्लो हो रहे हैं, इनकी दिशा बैटरी के धन सिरे की ओर है और हम इसलिए धारा की दिशा ऊपर की ओर लेते हैं और इस धारा को हम कहते हैं आईसी, यानी कि संग्राहक धारा। जैसे ये बैटरी के धन सिरे पर पहुंचते हैं ये वहां पर निरस्त हो जाते हैं। अब उसके बाद अब हम इस VEB battery के ऋण सिरे को देखें तो ऋणात्मक सिरा बैटरी का इलेक्ट्रॉन देता है और ये इलेक्ट्रॉन उत्सर्जक की ओर प्रवाहित होंगे और इसीलिए इस परिपथ में धारा की दिशा इस डायरेक्शन में दी जाएगी और इस धारा को हम कहते हैं उत्सर्जक धारा, जिसको हम आई ई से दर्शाते हैं। इस प्रकार बाह्य परिपथ में भी मुक्त इलेक्ट्रॉन प्रवाहित हो रहे हैं और हम एनपीएन ट्रांजिस्टर के अंदर भी देखें तो वहां पर भी मुक्त इलेक्ट्रॉन ही प्रवाहित हो रहे हैं। मतलब एनपीएन ट्रांजिस्टर में जो धारा का प्रवाह है वो इलेक्ट्रॉनों के ही कारण होता है, चाहे ट्रांजिस्टर के अंदर देखें चाहे हम बाह्य परिपथ में देखें। और यहाँ पर भी यदि हम किरचॉफ का नियम लगाते हैं तो संधि में प्रवेश करने वाली धारा संधि से बाहर जाने वाली धारा के योग के बराबर होगी। यहाँ पर हम देखें तो आई ई धारा उत्सर्जक से बाहर निकल रही है और बाकी आई बी धारा और आई सी धारा ये दोनों इस ट्रांजिस्टर के अंदर प्रवेश कर रहे हैं। इसलिए हम समीकरण क्या लिखेंगे, आई ई बराबर आई बी प्लस आई सी। यहाँ पर भी जो आधार धारा होती है आई बी, इसका मान बहुत कम होता है क्योंकि आधार बहुत पतला होता है, इसलिए इसका मान बहुत कम होता है। तो हम बोल सकते हैं कि जो उत्सर्जक धारा है वो संग्राहक धारा के लगभग बराबर ही होती है। इस प्रकार हम देखें तो एनपीएन ट्रांजिस्टर और पीएनपी ट्रांजिस्टर ये कार्यविधि कॉमन आधार विधा में किस प्रकार भिन्न है।